जिन्दगी जीने के लिए परिवार के लोगों को कितनी मसकत करनी पड़ती है कितना जूजना पड़ता है वो मैंने देखा है जीया है लेकिन मैं नहीं चाहता कि अब एक भी भारतिय ऐसी गरीबी में जीने के लिए मजबूर हो मेरा भारत मेरा परिवार अब गरीबी की जिन्दगी नहीं जीएगा आज मुझे ये देखकर संतोस होता है कि पिछले दस साल में पचीस करोड लोग गरीबी से बहार निकले है ये मैं संतोस मार करें सोने वाला नहीं हूँ हाँ मेरा विश्वास बढ़ गया है कि मैं अगर इतनी महनत करता हूँ अगर पचीस करोड लोग निकल सकते हैं गरीबी से बहार आने वाले पांच साल महनत जरा ज्यादा करूँगा ताकि सब के सब गरीबी से बहार आ जाए जब उनकी गरीबी दूर हो सकती है तो यह तय है कि भारत से हम हर किसी की गरीबी हटा सकते हैं इसलिए मैं जी तोड महनत करूँ और मैंने देखा है कि मेरी महनत में रंग भर दिया है मेरे देश के गरीबों ने मेरी महनत को नई ताकत दी है मेरे देश के गरीबों ने क्योंकि जब मैंने उनको कहा कि मैं आपको हत्यार दूँगा मैं आपको अवसर दूँगा आपकी महनत गरीबी को परात करेगी और उन्होंने मेरे साथ कदम से कदम मिला करके चल दिये और पचीस करोड लोग गरीबी को द्वस्त करकर के बाहर निकल आए और इसलिए इस सफलता में उन गरीबों का सबसे बड़ा योगदान है जो मेरी बात मान करके मेरे साथ महनत के लिए आगे आए और जब मैं उनको कहता था का पहले अतनी महनत करते तो नहीं बोले साथ आपको देखते हैं न इसलिए हमको लगता है कि आप हमारे लिए अतनी महनत करते हैं तो हमें हमेरे लिए और ज़्यादा करनी चाहिए और इसलिए एक प्रकार से हर किसी को महनत का चेप लग गया और हर कोई महनत करने लग गया तो गरीबी जाने लगी भाईयो मैं जानता हूं कि भारत विक्सित होगा तो उसका लाब हमारे देश के प्रत्येग नागरिक को होने वाला है आपको होने वाला है भारत विक्सित होगा तो हर भारतिय की आए बढ़ेगी और जब हर भारतिय की आए बढ़ेगी तो मेरे बंगाल के लोगों की भी आए बढ़ेगी